आज हम जा रहे हैं गोवा फ्रम पुने और अभी बच चुके हैं सुभे के चार और डेट है 1st नवेंबर 2024 लखबगपाज25 पुन्ते का ट्रेवलिंग हम करके पूच चुके हैं पहुni और यहां पे हम दर्शन ले रहे हैं श्री महालक्ष्मीय देवी के मंदिर लक्ष्मीजी को समरफित है चलिए अंदर चलते हैं और दर्शन लेते हैं महालक्ष्मी देवी के झाल झाल आज दिवाली है तो दिवाली की दिन हम लोग आये हैं महालक्षमी जी के दर्शन लेने के लिए जिसके वज़े से हमें थोड़ा ज्यादा रश देखने के लिए मिला झाल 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 मंदीर में दर्शन करने के बाद हम लोगों ने विजिट किया शाहू महाराज पैलेस मुर्ण दर्शन कर हैं मुअ पैब आये हैं यहां पे नोट करने वाली कि जब हम लोग शाहो माराज पैलेस्ट के गेट से एंटर करते हैं, उसी गेट पे ही साइड में टिकेट बूत है, तो वहां से आपको टिकेट काउंटर से टिकेट लेना पड़ेगा. बढ़ रखी साइड है, वहां से एंटर करता हैं, ट्रॉक पे एंटर. लंज करने के बाद अब हम लोग निकल चुके हैं गोवा के लिए अन दे वे हम लोगों ने एक बहुत ही सुन्दर वाटरफॉल देखा इस वाटरफॉल का नाम है अम्बूली वाटरफॉल और हम लोगों ने कुछ फोटोस भी की चाएं यहां पे यहां पे आपको बहुत सारे मंकीज दिखेंगे तो आप एक चीज का ध्यान रखिएगा अगर आपके पास कुछ भी खाने का आइटम अगर हाथ में हैं तो बी कैरफॉल फाइनली हम पहुच चुके हैं हमारे एरबी एंबी हाउस में और यह मेरा एचली फर्स टाइम मेरा एक्सपिरियंस था एरबी एंबी का अब हम लोग रेडी होके हम लोग निकल चुके हैं गोहा घुमने के लिए फर्स टे में हम लोगों ने कवर किया यह चर्च जो की नाम है बेसिलिका अफ़ बाम जीचस जिसको बनाया गया है 1594 में मतलब कंस्ट्रक्शन स्टार्ट हुआ था 1594 और खातम वा 1604 में इस चर्च के अंदर फोटो निकालने या फिर वीडियो निकालना अलावड नहीं है तो मेक शूर कि आप यह ना करें कर द도 हैं अलाव चिसलिकांट दो कर दो दो अंदरिंगा झालना अफ़ बाम जो कि अवड़ में मतलब को कि आप जब आप जो खुआ झाल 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 झाल